नमस्कार। कैसे हैं सभी बब्बर से? क्योंकि अगर आज मेरी पूरी सफलता की जर्नी में अगर मेरे से दो लाइनों में पूछे कि सत्यवीर तुम Diamond कैसे बने, दोस्तों दो ही बात बताना चाहता हूं। safeshop कंपनी तो मेरी मां की तरह है, मेरे ब्लड में जिधर से भी काटेंगे साला ब्लड ग्रुप भी safeshop ही निकलेगा मेरे बॉडी से, इसके अलावा कुछ और दूसरी चीज मिल नहीं सकती। safeshop को मैं करता नहीं, मैं जीता हूं। हर पल, हर घड़ी, हर चल यहां दिल में बसती है दोस्तों safeshop। सबसे पहली बात, मैं safeshop का वो सिपाही हूं, ये मर सकता है लेकिन झुक नहीं सकता। सबसे पहली बात। दूसरी दो, मेरे आज मेरे ग्रेट मेंटर जिन्होंने इस मामूली से बंदे को यहां मंच पर लाके खड़ा किया, आज ऐसी दो दो महान शख्सियत। दोस्तों ये जन्म तो क्या, मेरी जब तक जमीन पर जन मतलब पुश्तियां चलती रहेंगी, मेरी जनरेशन चलती रहेगी, वो एहसान चुका नहीं सकती, वो कोई और नहीं। दोस्तों मेरे पिताजी के बाद अगर किसी व्यक्ति का नंबर आता है मेरी जुबान पर तो मेरे वो सीनियर अपलाइन है। मैं अपलाइन बोलूं ये बहुत बड़ा शब्द है। दोस्तों मैं आज उन्हें आज अपने पिता के रूप में देखता हूं। आज जैसे मैं पिता को रेस्पेक्ट करता हूं, उनके नाम के लिए काम कर रहा हूं, उनकी आन बान शान के लिए काम कर रहा हूं, आज मैं अपने अपलाइनों के लिए आन बान शान के लिए काम कर रहा हूं। और दोस्तों मैं आज मेरा रोम, मेरी एक एक बात, आज मैं रेडी हूं ऐसी शख्सियत ग्रेट महागुरु जी रणवीर सर, और जिन्होंने मुझे तैयार किया है ग्रेट महागुरु जसवीर सर गुरु जी, मैं दंडवत प्रणाम आपके चरणों में करता हूं। आज मैं कुछ भी नहीं हूं, जो कुछ हूं इन दो शख्सियत की वजह से हूं। Thank you. लेकिन दोस्तों तालियां से इतना काम नहीं चलेगा। मैं चाहता हूं वो मेरे भी अपलाइन है, तो दोस्तों आपके भी अपलाइन है। आज दिल के लिए दिल से एक बार दमदार तालियां ग्रेट महागुरु जी लोगों के लिए दमदार वाली होनी चाहिए। दोस्तों यहां तक का सफर, मोटी मोटी सी मैंने दो बातें सीखी हैं। मैं सबसे पहले तो अपना परिचय जरूर देना चाहता हूं। नाम सतवीर है मेरा, मैं रहने वाला जट्टारी से हूं। मेरी जन्मभूमि जट्टारी है, लेकिन कर्मभूमि मेरा अलीगढ़ है। मुझे 22 साल हो गए अलीगढ़ में, और इस बिजनेस से पहले मैं एक जूस का ठेला चलाता था, मैं जूस बेचा करता था।
मुझे मित्र के माध्यम से दोस्तों इस सेफ़ शॉप का प्लान देखने का मौका मिला। मैंने बहुत मना किया दोस्तों को, मैं कर नहीं सकता, मेरे से लो, लोग नहीं जुड़ पाएँगे, मैं टीम बना नहीं पाऊँगा, मेरे अंदर मेरी बैकग्राउंड बहुत कमजोर है, मैं बहुत गरीब हूँ। 11 साल का था जब पिताजी खत्म हो गए थे। बहुत सारी चीज ऐसी ट्रेजेडी लाइफ में रही, क्योंकि आज समय कम है, मैं बहुत ज्यादा विस्तार में नहीं जाना चाहता। दोस्तों जिंदगी बहुत अभाव था और आदमी ठेला जब ही लगाता है जब उसकी जिंदगी पूरी खत्म हो चुकी होती है और उसके पास करने के लिए होता नहीं, तभी आदमी जाकर रोड पे खड़ा होता है। यस और नो? दोस्तों यहां तक पहुंचाने मेरी जॉर्नी हुई, जैसा आप सबकी हुई ऐसे मेरी भी हुई। मैंने अपने अपलाइन के बारे में तो बता दिया है, लेकिन दोस्तों अभी यहां तक मेरी बात, मेरी सक्सेस की जर्नी अधूरी है। दोस्तों हमेशा मेरे लीडर मेरे साथ में खड़े रहे। आज लीडरों की फौज है, मैं किसी का नाम लूं नहीं लूं, लेकिन दोस्त आपका नाम साला सीने में दफन है, हर एक का मैं नाम दिल से लेना चाहता हूं। थैंक यू दोस्तों। मेरा एक एक लीडर हर सुख और दुख में ये मेरे साथ में खड़े रहे। मैंने कुछ नहीं किया दोस्तों, मैं सिर्फ टीम के साथ बना रहा, अपलाइन के साथ में बना रहा। ये बंदा कब Diamond बन गया मुझे खुद पता नहीं चला। और कोई इसमें सीक्रेट नहीं है, बाकी सारी चीज प्रोसेस तो ये बता गए। मेरे अंदर कोई टैलेंट नहीं था। मैंने 22 साल जूस बेचा दोस्तों, जिंदगी वो कट रही थी। एक पांच सौ रुपए का रूम का किराया था, पांच सौ रुपए का रूम होता था, छह छह महीने किराया नहीं भर पाते थे हम लोग। मेरे बड़े भैया भी खत्म हो गए थे। ये गुलाम मेरा जो भतीजा है, इनकी दो सिस्टर और एक ये, मेरे खुद के तीन बच्चे, इनके खुद के तीन बच्चे मेरे भाई साहब के। दोस्तों कैसे कैसे मैंने पाला था। जब मैं उस मंजर को देखता हूं, जो उन दिनों को याद करता हूं दोस्तों, मेरी आज भी रूहें कांप जाती है। तीन तीन दिन तक घर में खाना नहीं बना, लेकिन दोस्तों इस अंधेरे को उजाला देने के काम इस safeshop कंपनी ने दिया और मेरे उस दोस्त ने मुझे इस प्लान के बारे में बताया। आज वो सिस्टम में भले ही नहीं है, लेकिन मैं जब तक उसका नाम नहीं लूं तब तक दोस्तों मेरा दिन शाम तक नहीं जाता। क्यों? अगर वो व्यक्ति मुझे safeshop में नहीं लाता और ग्रेट महागुरु जी के साथ मेरा हाथ टच नहीं कराता तो मैं कुछ नहीं बन पाता, मैं कुछ नहीं हो पाता। लेकिन दोस्तों बातें तो बहुत है करने के लिए, मैं एक ही चीज कहना चाहता हूं। आज मैं खानदान का ऐसा पहला व्यक्ति हूं जो लाखों रुपए की इनकम लेता हूं, खानदान का पहला व्यक्ति हूं जिसने दो दो कारें खरीदी हैं, खानदान का पहला व्यक्ति हूं जिसने नौ दस साल के अंदर करोड़ का घर बनाया है, खानदान का पहला व्यक्ति हूं तो चार पांच कंट्री घूम के आया है, खानदान का पहला व्यक्ति हूं जो इस तरह का सम्मान मिलता है, और खानदान का पहला व्यक्ति हूं आज हर प्रोग्राम में सबसे पहले पूछा जाता है, खानदान का पहला व्यक्ति।
Thank you. ये safeshop नहीं होती तो दोस्त कुछ था ही नहीं जिंदगी में। इस बिजनेस प्लान को हम लोग बहुत छोटा समझते हैं, हमारे पल्ले नहीं पड़ता, पल्ले मेरे भी नहीं पड़ा, शुरुआत में समझ में आता ही नहीं, लेकिन फेथ होता है, एक विश्वास होता है, एक बिलीफ यार कोई चीज होती है। मैंने बिलीव किया, सबसे पहले बिलीव किया safeshop कंपनी के ऊपर, जिसने मैं मां का दर्जा देता हूं। दूसरा बिलीव किया जो आज मेरे सीनियर हैं। तीसरा बिलीव किया जो सक्सेसफुल सिस्टम, जो दोस्तों आज आपके सामने टाइगर की तरह दहाड़ रहा है। चला दो लोगों के सामने बात करने की इसकी औकात नहीं थी। ये सब सक्सेसफुल सिस्टम मेरे मेंटर ने मुझे यहां सिखा दिया है। मैं सबको एक ही आह्वान करता हूं, जब ये जूस बेचने वाला व्यक्ति इस कंपनी में लाखों रुपए कमा सकता है, जब जूस बेचने वाला व्यक्ति करोड़पति बन सकता है, और दो जी ये सब आपकी सेना है, ये सब आपके बब्बर शेर बैठे हैं, चाहे मेल है या फीमेल है, जो भी है ग्रेट महागुरु जी, आज आपका आशीर्वाद इस सेना को मिल जाएगा। और मुझे इस बात का पूरा भरोसा है, क्रांति लाने के लिए तो एक गांधी जी ने हाहाकार मचा दिया था, आज 500 क्रांतिकारी तो ग्रेट महागुरु जी यहाँ पे बैठे हैं, जो साला डायरेक्ट सेलिंग की परिभाषा को बदलने के लिए काफी है। ये हमारे सभी बब्बर शेर। यस और नो? आज झांसी की रानी इधर बैठी है ग्रेट महागुरु जी, एक एक इंकलाब लाने वाला लीडर इधर बैठा है। मैं दोस्तों आपसे एक ही बात कहना चाहता हूं, आपका भाई या जब जूस बेचने वाला Diamond बन गया है, इस हॉल में बैठा हर व्यक्ति Diamond जरूर बनेगा। मैं सर्टिफाइड करता हूं आप लोगों के लिए। लेकिन दोस्तों Diamond बनने के लिए ग्रेट महागुरु जी ने दो तीन चीजों पर मैंने शुरू शुरू में मेरी समझ में आई थी। इन्होंने बताया सत्यवीर जी Diamond बनने के लिए जोश चाहिए। मैंने एक बात बोला, गुरु जी तो गॉड गिफ्ट है, साले दो बैटरी फालतू डाल के भेज दी ईश्वर ने, दो बैटरी फालतू डाल के भेजिए तो नब्बे परसेंट की बात कर रहे साले एक हजार नब्बे परसेंट मिलेगा आपको हमेशा। चाहे कोई जुड़ा हो नहीं जुड़ा हो, किसी ने सुनी हो रहा है, साला हिंदुस्तान में इंकलाब लाऊंगा मैं, एकदम इंकलाब लेके आऊंगा, काम दौड़ेगा, काम दौड़ेगा। कभी हमने जोश, दोस्तों इस बिजनेस के लिए जोश चाहिए, और जोश वही रख सकता है जिसके सपने होंगे। मोनिका मैडम ने बता दिया ड्रीम, दाल रोटी की कमी नहीं थी इनके पास में। अभी हमारे पास में और भी लीडर आ रहे हैं, एक से तोप सिंह है। अभी मैं डीएसपी साहब के साथ पंद्रह दिन रह के आया हूं।
एक ही बात बोला था डीएसपी साहब ने कि महागुरु जी मुझे आपका साथ चाहिए, साला वो बड़ा काम करके दिखाऊँगा, हिंदुस्तान में इंकलाब लाएगा ये राजकुमार, ये डिप्टी एसपी है, डायमंडों की फौज लगाएगा ये। और मैंने कमिटमेंट किया था डीएसपी सर, इस आदमी का जब इस कलेजे को चीर कर देखोगे, जब भी सपोर्ट की ज़रूरत होगी, आपका नाम लिख गया राजकुमार यूनिवर्सिटी बनेगा ही बनेगा, कुछ भी क्यों ना हो जाए। ये मैं संकल्प लिया है। दोस्तों डीएसपी सरकार मेरा, मेरे लैपटॉप फ़ोटो पड़ा है, मुट्ठी बंद करते हुए, गाड़ी में बैठे बैठे उनकी में ये मैंने कसम खाई थी। और यही कसम परेड मेरे हर एक लीडर की है। दोस्तों, हम छोटा काम करने के लिए नहीं आए, लाख रुपए आज भी आते हैं, लाख रुपए कमाने के लिए आते हैं, तो मैं रिटायरमेंट तीन जनवरी सन दो हज़ार सोलह में ले गया होता, क्योंकि मुझे तीन जनवरी सन दो हज़ार सोलह में डायमंड बन गया था। रिटायरमेंट एक ही दिन में लूँगा, जिस दिन अपनी फौज में महीने के आठ लाख कमाने वाले दस हज़ार लोग नहीं हो जाएँगे, तब तक कोई रिटायरमेंट का मतलब नहीं बनता, तब तक कोई रिटायरमेंट नहीं। पाँच सौ तो इधर बैठे हैं, क्या आप सब बनेंगे? अरे सब तैयार है शेरो, सब चलने के लिए तैयार है। तुम एक कदम चलोगे, सतवीर दस कदम चलेगा। तुम दिन में जगोगे, मैं रात में जगूँगा, मुझे कोई लेवल की परवाह नहीं। साले जितने भी स्टार थे ना डायमंड वाले, सब खुंटी पर टांग दिए। फ्रेशर लेवल की तरह मैं आपके साथ कंधे से कंधा मिला के काम करने के लिए तैयार। क्यों? वो तो डायमंड बनेंगे। ये मिशन है मेरा, हिंदुस्तान की नंबर टीम बनाने के मिशन है मेरा। मैं हर मीटिंग में बोलता हूँ, हर जगह पे बोलता हूँ, मैं गुरुजी के साथ में डिनर पे बैठूं तब भी बोलता हूँ, लंच पे बैठूं तब भी बोलता हूँ, ब्रेकफास्ट में तब भी बोलता हूँ, गुरुजी एक दिन नंबर वन की टीम तो हम बनाएँगे, एक दिन नंबर वन की टीम बनेगी। और दोस्तों दूसरी चीज ग्रेट महागुरु मुझे बताई थी, नब्बे परसेंट एक्साइटमेंट वो तो था, हिलेंगे नहीं गुरुजी, साला भूकंप आ जाए उसको भी उड़ा देंगे हम, हिलने वालों में से नहीं है। दस लोग मना करते हैं आदमी का भूमंडल हिल जाता है। साला मैं कह रहा हूँ दस लाख मना करते हैं, सतवीर की टाई नहीं हिला सकता। दूसरी चीज गुरुजी ने बताई टेक्निक, एक परसेंट टेक्निक। और गुरुजी ने बता दिया कि फ्राइडे में टेक्निक सिखाई जाती है सतवीर, तू दो को नहीं जोड़ पाएगा, टेक्निक नहीं सीखी तो। और हर बार हमारे एक लीडर चिल्ला रहे थे, हमारे डायमंड भी चिल्ला रहे थे, फ्राइडे की ट्रेनिंग, फ्राइडे क्या होता है फ्राइडे की ट्रेनिंग में? टेक्निक।
कैसे करना है? करना सब चाहते हैं, टेक्निक नहीं आती। लोग कहते हैं, सर, प्लान दिखाने से लोग नहीं जुड़ते, टेक्निक नहीं है। गुरुजी, डीडी नहीं आ रही, टेक्निक नहीं है। टीम नहीं बन रही, टेक्निक नहीं है। इसका मतलब टेक्निक सीखी नहीं है। साला गन्ने को गांठ पर से तोड़ोगे तो टूट जाएगा, ऊपर नीचे से तोड़ोगे तो निचोड़ तो जाएगा, लेकिन टूटेगा नहीं। यही सामने वाले व्यक्ति का हाल होता है। जब आदमी का टेक्निक होती है, उसकी नीड को आइडेंटिफाई कर ले, इसे ज़रूरत किस चीज़ की है और उसकी समस्या और आपका सॉल्यूशन जब मैच कर जाए ना, साला की अम्मा भी जुड़ेगी, उसकी बात करते हैं अब। ज़रूरत। अरे मेरी ज़रूरत थी साला, मुझे 22 साल हो गए किराए पर रहते, ज़रूरत पता चल गई सतवीर यहीं से होगा, तेरा घर यहीं से बनेगा, गरीबी यहीं से खत्म होगी। जो सही जगह पर सही हथौड़ा मारा मेरे सीनियर ने, मैंने गुरुजी काम बहुत बड़ा लेवल पर करेंगे। उस दिन समझ में आ गई थी बात। और गुरुजी ने दो ही चीज़, तीसरी बात बताई, फाइन ट्यूनिंग, मधुर व्यवहार, अपनी टीम के साथ, अपलाइन के साथ, हमेशा लैला और मजनू की तरह साला प्यार होना चाहिए। ऐसा नहीं रोज मुँह फुला के इधर उधर घूमे। मैं लोगों को देखता हूँ, अपलाइन डाउनलाइन बन नहीं रही, वो उसको नहीं देख रहा, वो उसको नहीं देख रहा। मैंने ग्रेट महावीर की बात बोली थी, गुरुजी सुबह गुड मॉर्निंग भी होगी, गुड नाइट भी होगी। आपसे बिना गुड मॉर्निंग किए दिन नहीं निकलेगा, गुड नाइट की रात नहीं होगी। और जो आप बोलोगे हंड्रेड परसेंट भरोसे के साथ, हंड्रेड परसेंट भरोसे के साथ जो आप बोलोगे, डाउट नहीं, कोई शंका नहीं, जहाँ लात मारोगे वहीं गोल करेगी ये बॉल। मैं आज आपकी फुटबॉल हूँ, मैं आपकी फुटबॉल हूँ, ये वहीं गोल करेगी। दोस्तों मेरे अंदर दिमाग था ही नहीं, दिमाग होता तो जूस नहीं बेच रहा होता, था ही नहीं। लेकिन ग्रेट महापुरुष ने एक बात बोली, ज़्यादा दिमागदार लोग डायमंड नहीं बनते, जितने भोलू राम है ना वो सब डायमंड बन जाते हैं। अगर है तो उसे उठा के रख दो। सिस्टम में तो सिर्फ़ सिस्टम के दिमाग की चलेगी, अपने दिमाग सिर्फ़ घर में काम करता है, सिस्टम में कभी काम नहीं करता। तो दोस्तों हमेशा ट्यूनिंग, मैं आपसे तीन कमिटमेंट लेना चाहता हूँ। जब भी कभी अपलाइन आपको पीछे मुड़ के देखे कि आपका चेहरा नज़र आता रहेगा, वो जोश से होने वाला है। आप एक्साइटेड हैं, सपनों के लिए दीवाने हैं, तो अपलाइन के पीछे लगे रहोगे।
दस लोगों ने मना कर दिया, प्लान का फ़ोन आ रहा है, तुरंत आदमी काट देता है। एक ही चीज़ याद रखना, जब भी अपलाइन पीछे मुड़ के देखे, आपका चेहरा नज़र आना चाहिए। क्या ये सब करने के लिए तैयार है? अपलाइन ने बोला कि फ्राइडे की ट्रेनिंग तो ट्रेनिंग, यस और नो? मंत्र यही है, हर लीडर यही बोलेगा, हर बात यही है, मतलब सिद्धांत तो यही है, प्रिंसिपल तो यही है। और संडे का सेमिनार, ये दो तीन छोटे छोटे से काम है, छोटे लगेंगे, लेकिन सफलता इनकी जड़ में छिपी है, इन्हीं में है जो कुछ भी। जो अपलाइन पीछे मुड़ के देखे, आप चलते दिखाई देने चाहिए। ऐसा नहीं कभी दाएँ कभी बाएँ, मन किया तो बाहर आ गए, मन किया तो भीतर घुस गए। आज दिखाई दे रहा है, दो हफ़्ते के लिए गायब, कभी नहीं होगा ऐसे। एकदम आपका फ़ोन हॉट लाइन पर होना चाहिए। जैसे प्लान की कॉल, मेरे वाइब्रेशन में गुरुजी की जब कॉल आती है ना, मेरे पूरा हिल जाता हूँ, और एक ही कॉल पर उठती है। मैं जब कोई भी ऐसी विषम परिस्थिति होगी कि मुझे पता न चले कोई बात है, तब दूसरी घंटी आएगी, पहली रिंग मैं भजने ही नहीं दूँगा, गुरुजी की कॉल उठ जाएगी। और दूसरी चीज, अपने टीम के साथ छोटे भाई, बड़े भाई, बहन जी की तरह, माता जी की तरह दिल से काम करो यार। साला अकेले अकेले Diamond बनते हैं ना, अकेले अकेले कुछ उखाड़ पाते तो उसी दुनिया में उखाड़ लेते हम। यह धंधा टीम वर्क का है, और टीम वर्क के अंदर चाहिए यूनिटी, टीम वर्क के अंदर चाहिए फाइन ट्यूनिंग, टीम वर्क के लिए चाहिए संबंध, टीम वर्क के नीचे टीम भावना। और जब टीम का एक मिशन होता है ना, पूरे हिंदुस्तान में इंकलाब ला सकती हो टीम। अपनी चौथ, अपना चूल्हा अलग जमाने की कभी कोशिश मत करना। अपने की बात धुन में अपनी धुन बस मिला देना, अलग लेके अपना साजा बाजा मत, साजा बाजा चलाना, पर्सनल लेके मत बैठ जाना बस आप। यही मैंने किया है दोस्त, अपलाइन के साथ में रहा, टीम के साथ में रहा, सिस्टम के साथ में रहा, और मुझे नहीं पता यह व्यक्ति स्टार कब हो गया। तो क्या आप ऐसा करने के लिए तैयार हैं? करने के लिए तैयार हैं? कुछ ने किया है अभी और उन्होंने प्रूफ भी किया है।